बोलता है let A be non singular matrix of order 3 by 3 then find determinant of adjoint of A याद करिए मैंने property को important mark कराया था जिसको छोटा था example दे के समझाया था उसको use करते हुए एक मिनट का question भी नहीं है मैंको determinant निकालना है किसका adjoint का ठीक है तो मैंने पहले उस property में में बहुत क्लियरली बिताया था वापक्स जाहिए वीडियो में देखिए किसी भी adjoint वाली matrix का मतलब को factors वाली matrix का transpose करके adjoint आता है joint का जब determinant निकालना होता है तो किसके equal होता था मैंने property बताई थी जब भी joint A का determinant निकालना होता है तो किसके equal होता है वो determinant of the given matrix देखिए यही इसका answer क्या हो जाएगा determinant of A रेश्टर पार 3-1 यही option होगा ठीक है आपके पास बुक के अंदर एक option होगा MCU question I guess ठीक है वहाँ पे देखिए यही इसका answer है ठीक है यही इसका answer है ठीक है इसके बहुत तरह के solution पॉसिबल है ठीक है आप अलग अलग तरह का example लेंगे तो भी answer आएगा बट मेरे इसाब से the best possible answer is ठीक है कैसे लिखना है देखिए आप क्या निकालना है the determination of它的 एइन वर्ष जो आता है जो number साय इंवर्सप्र मैं आता है इसके इंवर्सव सुली उसका निकालना सुब्सक्राइब इंवर्स करते हम यह को इसको क arrows करते हो को उसके प्राप्टी नदिडिक और दिंटी निगा हुथ होता है कि प्रड़क्ट करके डिटर्मिनेंट निकालो या इंडिविज्डर्मिनेंट निकालो बात एक ही है प्रप्रप्टी उसकर सकते हैं तो मैंने यहाद करेंगा इस determinant of identity matrix is always 1 ठीक है, फिर आपो क्या चाहिए था question में, determinant of A inverse, so determinant of A inverse नहीं रखा, ये नीचे भेज दिया उस साइट पे तो 1 upon determinant of A that means determinant of A inverse is equal to 1 upon determinant of A which is my option number B, so this option number B is correct so on the basis of this video you can attempt NCRT exercise 4.5, ठीक है so we'll meet in the next video for the remaining exercise and the remaining meaning concepts of this chapter, ठीक है so please attempt करिये, सारे वीडियो को दो बार देखिये, pause करके notes में आईए सासात questions करिये and I'm damn sure कि आप सारे questions खुद कर सकते हैं, ठीक है so we'll meet in the next video, bye-bye, thank you